I am not as clever as you, मैं इतना चालाक नहीं हूँ जितना कि तुम। You are not so clever as I, तुम इतने चालाक नहीं हो जितना कि मैं। तो इसी यूज़ को आज हम लोग समझेंगे कि इनका यूज़ कहाँ पर किया जाता है। तो सबसे पहले इसके पैटर्न को, इसके कॉन्स्ट्रक्शन को जानते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या लेना होगा, सो या एज, और इसका हिंदी में मतलब होता है इतना। क्या होता है? इतना। और फिर उसके बाद आपको कोई एडजेक्टिव यूज़ करना होगा, जैसे गुड, बैड, इंटेलिजेंट, नाइस, इस तरीके से एडजेक्टिव यूज़ करना है। फिर उसके बाद आपको क्या लेना होगा, एज, और इस एज का मतलब जितना। शुरू वाले सो और एज का मतलब जितना, और इधर वाले एज का मीनिंग क्या होगा, इतना। और इस चीज़ को याद रखिएगा कि सो जो होता है वो आपके नेगेटिव सेंटेंस के लिए यूज़ किया जाता है और एज जो है वो positive सेंटेंस के लिए। जैसे आपको बोलना है कि मैं इतना चालाक नहीं हूँ जितना कि तुम, तो आप कैसे बोलेंगे, मैं इतना चालाक नहीं हूँ जितना कि तुम। I am not so clever as you. देखो ये सेंटेंस आपका नेगेटिव में है तो मैंने क्या यूज़ किया, so. I am not so clever, clever आपका एडजेक्टिव है, एज you. मैं इतना ही चालाक हूं जितना कि तुम, ये positive सेंटेंस है। तो आप कैसे बोलोगे, I am as clever as you, I am as clever as you. मैं इतना तेज नहीं दौड़ सकता हूं जितना तुम। आई कैनॉट या I can't, I cannot run so fast as you. और याद रखिएगा फास्टली वर्ड मत यूज़ करिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट फास्टली वर्ड का यूज़ करते हैं, तो फास्टली वर्ड नहीं होता है। मैं इतना तेज़ नहीं दौड़ सकता हूं जितना तुम। आई कैनॉट या I can't run so fast as you. मैं इतना बुद्धिमान हूं जितना तुम। I am as intelligent as you. तो इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं, सो और एज इतना। बीच में आपको क्या लेना होगा, positive degree, और इधर आपको क्या लेना होगा, as. Right. This room is not so bright, ये कमरा इतना चमकीला नहीं है, एज that one, जितना कि वो कमरा। You are not so smart, तुम इतने स्मार्ट नहीं हो, एज आई, जितना कि मैं। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। Thanks a lot.